हाई फ्रेंज मेरा नाम वेर है और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले एग्युमेंटेस डीडीएस सस्पेंसन डीडीएस सस्पेंसन का मतलब डबल डोस सस्पेंसन है जिसको बनाया जाता है Geralanto के दुआरा बनाया जाता है जिसको GSK के नाम से जाना जाता है और इसके अंदर Amoxilin 400 Mg N 5 ml रता है और Calvinic Acid 57.5 mg रता है मतलब यह क्या रता है कि इसके अंदर Amoxilin 457 र Katy इसके अंदर 57 रता है मतलब यह 190 रुप्टे का आता है और oral suspension रहता है और यह treatment करता है बैक्टेल इंपेक्शन का यह treatment करता है तो इस वीडियो में इसका योज जस, benefit, side, repeat, कैसे योज होता है, drug कैसे काम करेगा safety advice क्या रखने का है, dose में इस होजा, तो कैसे लेने का और इसका substitute कौन-कौन सा available है तो वो सब बाते इस वीडियो में मैं share करूँगा, ताकि आपको argument in double dose suspension के बारी में संपोंट जानकारी मिल सके तो यह वीडियो केवल and केवल medical student और health care student के education purpose के लिए है तो कोई भी medicine से कोई भी दवाई लेने से पहले डॉक्टर की सला जरू ले तो वीडियो को हम स्टार्ट करते एक छोटा सा इंट्रो के बात एग्यो मैंटीन डीडीएस सस्पेंशन जोकी बनाया जाता है जी एसके के दुवारा बनाया जाता है अमोक्सलीम 400 and केलविनिक एसे 57 रहता है तो दोन्यों का डोस मिला के 457 हो जाता है और 190 रुपिज का यह पूरा सस्पेंशन रहता है जो के 30 ml का सस्पेंशन रहता है और यह ट्रीटमेंट करता है बेक्टर इंपक्शन में इसको यूज़ किया जाता है अगर आप इसको जादा ले रहो डौक्टर की सला से नहीए ले रहो के अंदर एक एंटिबायोटिक्स डाला गया है जो कि active against amoxilin and calvinic acid रहता है और यह क्या करता है कि prevent करता है बैक्टरा के cells वाल को जिससे बैक्टरा को survive करने के लिए जो food रहता हूँ तो वो नहीं मढ़ता और calvinic acid एक beta-lektomazine inhibitor है जो कि prevent करता है और करता है बैक्टरा को और amoxilin के अगेंस्ट में effectively काम करने में help करता है बैक्टरा के अगेंस्ट में तो ऐसे काम करता है यह oral suspension तो suspension के बारे में अगर आपको कुछ भी डाउड रहें तो comment section में पूछ सकते हो otherwise जो description में email idea है वहाँ पूछ सकते हो चैनल पर और वडियो पर पहली बार आप विजिट कियो तो हमारे चैनल को जुरू subscribe करें साथ में जो bell icon है उसको दबाए ताकि जब भी मैं next video upload करूँ तो आप तक एक notification पहुँच जाए तो आज के लिए इतना ही मिलते है next video में तब